अब हर रोज सुबह की चाय के साथ देखिए सुनिए मेरे साथ। मैं हूं suresh kumar eklavya, आपके लिए लाया हूं दुनिया का खबरनामा। भारत से बातचीत करने को उतावला पाकिस्तान, कुरैशी ने जयशंकर को लिखी चिट्ठी, कहा महत्वपूर्ण मुद्दों पर बातचीत को तैयार है पाक। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने अपने नए भारतीय समकक्ष एस जयशंकर को शुक्रवार को एक पत्र में कहा कि उनका देश सभी महत्वपूर्ण मुद्दों पर भारत के साथ बातचीत चाहता है और क्षेत्र में शांति स्थापित करने के प्रयासों को लेकर वह प्रतिबद्ध है। भारत ने पाकिस्तान की वार्ता की पेशकश को अस्वीकार कर दिया है और उसका कहना है कि आतंकवाद और वार्ता एक साथ नहीं चल सकते। यूएई की जांच में टैंकर हमलों के पीछे किसी देश का हाथ होने का मिला संकेत। यूएई के तट पर तेल टैंकरों पर 12 मई को हुए हमलों की संयुक्त अरब अमीरात की अगुवाई में चल रही जांच के शुरुआती परिणाम इशारा करते हैं कि इन विस्फोटों के पीछे किसी देश का हाथ था, लेकिन अभी इस बात का कोई सबूत नहीं मिला है कि इसमें ईरान की संलिप्तता थी अथवा नहीं। संयुक्त अरब अमीरात के साथ सऊदी अरब और नॉर्वे ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के समक्ष प्रारंभिक परिणाम पेश किए हैं। श्रीलंका में 4000 बौद्ध महिलाओं की नसबंदी की रिपोर्ट से फैला तनाव। श्रीलंका में एक मुस्लिम डॉक्टर की ओर से 4000 बौद्ध महिलाओं की गुप्त रूप से नसबंदी के दावे से तनाव फैल गया है। एक अखबार ने दावा किया था कि डॉक्टर ने ऑपरेशन से बच्चों को जन्म देने वाली महिलाओं की गुप्त रूप से नसबंदी की है। हालांकि इस रिपोर्ट की स्वतंत्र तौर पर पुष्टि नहीं हो पाई है। पीएम मोदी 9 जून से श्रीलंका यात्रा पर, जहां हुए थे आतंकी धमाके वहां भी जाएंगे प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को अपनी पहली विदेश यात्रा पर श्रीलंका पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री श्रीलंका की अपनी यात्रा में उन स्थानों पर भी जाएंगे जहां पर 21 अप्रैल को बम धमाके हुए थे। इन बम धमाकों में 251 लोगों की जान गई थी। श्रीलंका के राजदूत ओस्टिन फर्नांडो ने कहा है कि पीएम मोदी की ये विदेश यात्रा दोनों पड़ोसी देशों के आपसी संबंध और एकता को प्रदर्शित करने वाली है। बीजेपी सरकार के लगातार दूसरी बार सत्ता में आने के बाद पीएम मोदी की ये पहली विदेश यात्रा है। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मालदीव भी जाएंगे। अमेरिका पर हमला करने वाला था ईरान, लेकिन अब पीछे हटाए कदम। फारस की खाड़ी क्षेत्र में अमेरिकी बलों के खिलाफ हमले की वस्तुतः तैयारी करने के बाद ईरान ने अपने कदम पुनर्विचार के लिए पीछे हटा लेने पर पश्चिम एशिया में अमेरिकी बलों के शीर्ष कमांडर ने कहा है कि अभी यह कहना जल्दबाजी होगी कि खतरा टल गया है। शीर्ष अमेरिकी कमांडर जनरल फ्रैंक मैकेंजी ने एक इंटरव्यू में कहा कि वह ईरान की आक्रामक क्षमता से चिंतित हैं और ईरान की मिसाइलों एवं अन्य हथियारों से बचाव के लिए अतिरिक्त अमेरिकी बलों का आग्रह करने से इनकार नहीं करेंगे। अमेरिका से तनाव के बीच चीन और रूस आर्थिक मंच पर दिखाएंगे एकजुटता।
चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग आर्थिक ताकत दिखाने के लिए रूस की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में शुक्रवार को मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल हुए। अमेरिका के साथ चल रहे तनाव के प्रति दोनों मुल्कों ने इस मंच के जरिए एकजुटता दिखाने की कोशिश की। शी रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ मुलाकात के लिए 3 दिवसीय दौरे पर बुधवार को मास्को पहुंचे थे और क्रेमलिन में हुई बैठक के दौरान रूसी नेता को अपना सबसे अच्छा मित्र बताया। इस बीच चीन अमेरिका के साथ व्यापार युद्ध में उलझा हुआ है। रूस और चीन के बीच आर्थिक संबंध हाल के कुछ वर्षों में बढ़े हैं, हालांकि यह अधिकतर चीन के पक्ष में ही रहा है। शी के इस दौरे के दौरान ई-कॉमर्स, दूरसंचार, गैस एवं अन्य क्षेत्रों में दर्जनों व्यावसायिक करार किए जा चुके हैं। शी आर्थिक मंच पर पहली बार अपनी मौजूदगी भले ही दर्ज करा रहे हों, लेकिन उनके और पुतिन के बीच हाल के कुछ सालों में लगातार मुलाकात होती रही है। भारत इजराइल से 300 करोड़ में खरीदेगा स्पाइस बम। एयरफोर्स ने बालाकोट में आतंकी शिविरों पर बरसाए थे ये बम। भारत सरकार अब अपनी सामरिक शक्ति को लगातार मजबूत कर रही है। इसी दिशा में एक और कदम उठाते हुए भारत सरकार ने स्पाइस बम को खरीदने के लिए अपने मित्र राष्ट्र इजराइल से एक समझौता किया है। भारत इजराइल से 100 स्पाइस बम खरीदेगा। स्पाइस बम को भारतीय वायुसेना ने 26 फरवरी को बालाकोट एयर स्ट्राइक में इस्तेमाल किया था। तब एयरफोर्स ने बालाकोट एयर स्ट्राइक में जैश के आतंकी ठिकानों पर स्पाइस बम का इस्तेमाल किया था। इजराइल के साथ भारत ने करीब 300 करोड़ रुपए का ये रक्षा सौदा किया है। खाड़ी के देशों को मिसाइलों की पहली खेप का निर्यात करने जा रहा है भारत। भारत अब दक्षिण पूर्व एशिया और खाड़ी के देशों को मिसाइलों की पहली खेप का निर्यात करने जा रहा है। ब्रह्मोस एरोस्पेस के HR commodore SK Iyer ने कहा कि सरकारों के बीच करार के बाद पहली बार मिसाइलों का एक्सपोर्ट किया जाएगा। उन्होंने कहा, कई दक्षिण पूर्व एशियाई देश हमारी मिसाइलों को खरीदने के लिए तत्पर है। खाड़ी के देश भी रुचि दिखा रहे हैं।